पंजाब के मुख्यमंद्री कैट्टन अमरिंदर सिंग की गतिशील नितरतव में पंजाब ने बहुत दिलेरी के साथ कोरोना वाइरस का डटकर सामना किया और 15 अप्रेल से शुरू हुए फसल ख्रीद सीजन के अंत 31 मई 2020 तक सूबे में 128 लाक मिट्रिक टन गेहुं की ख्रीद की गई इस समंद में जानकरी देते हुए पंजाब मंडी बोर्ड के चेर्मैन लाल सिंग ने कहा कि किसानों को अपनी फसल बेचने में किसी भी प्रकार की रुकावट का सामना ना करना पड़े इसके लिए सरकार ने पहले से कड़े इंदिजाम कर रखे थे इस चुनोती में सबसे बड़ी बात ये थी कि किसानों और ख्रीद प्रक्रिया में लगे अधिकारियों की सुरक्षा कैसे दी जाए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन मंडियों में सही ढंक से हो इसके लिए भी कैप्टन सरकार अलर्ट रही मंडियों में 30,330 फुट के बड़े बड़े बलाक बनाए गए जिसमें किसान अपनी फसल उतार सके इसके इलावा 34,000 लीटर सैनिटाइजर मोहया करवाया गया जिससे किसानों को उनके हाथ साफ करने की सुविधा दी जासके यही नहीं बलकि 12,00,00 लीटर सोडियम हाइपो क्लोराइट का प्रियोग मंडियों को रोगाणू रहित करने के लिए भी किया गया मैं थोड़ी सेवाचा रखना चान रहा है मक्सलिक को इसी के जिट्चरी की किताड़ा खरीद रहा है कसा इंदर उस दे ना इस करोना महाबारी तो लोकारों बचा के भी रखना है पहला जिदिया भी खरीदा हो या पन्जाब दे अंदर ठारा सौ पैर दे करीद के अंदर ह इस बार उना दे दस्टे तक सारे जिदे जिदे को रखनत पकायों लैके आवे मैं समझता है कोई जिड़ा रहा हूगा रहता स्वाल नी जिड़ा करता सी सारे बजाब दे किसाना नों इस्तिहार दे के खवारा जाया कि तरहा कती तक लिया उस्तिमार सरकार नहीं करिए पै पहले से इस्तिमार की जाएंगे तो यह अचानक इंतिमार करने पड़े कि नहीं की तरही हो जाएंगे तो कि प्रोमागार को देखते हुए क्या रहता था पैजे पहले पहले से अगरता था देखो का मैं यहार गलब और भी नी सम्च्ट लोग, कैप्तन अवरेंज सिंह नि उस इसकरलो महतला नि की प्रोमार कमनी प्रोम हो आखी गाहर ने थैसर जे पन्य गृमिल होटी जेना इसां पहलती है, इक दिन भी कसान तो तब ईंडे आज कि पझावडी कि सांगेн घुए तो यह वा कि फूर भी पढ़णी में जीमि आख स्वाना सित्क शए वाल निंद ताजा अपडेट्स के लिए अर्थपरकास टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें